Hello everyone, welcome to Mathematics Lovers Academy. आज के वीडियो में मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स लेके आया हूं जो कि definite integration पर बेस्ड होंगी। ठीक है, कल के लेक्चर में क्या हुआ था, कल मैंने definite integration की सेवन प्रॉब्लम जो प्रॉपर्टीज होती हैं वो सारी कम्प्लीटली एक एक करके डिस्कस करी थी और वहाँ पे कई सारे उन पे क्वेश्चंस भी कराए थे। ठीक है, तो कल का वीडियो नहीं देखा है तो पहले उसे देखिएगा, बाद में इसे देखिएगा तो और अच्छे से क्लियर होगा, क्योंकि आज के वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस मैं कराऊंगा वो सभी प्रॉपर्टी बेस्ड ही होंगे। हालांकि मैं क्वेश्चन के सामने प्रॉपर्टी बताऊंगा कि कौन सी प्रॉपर्टी यूज है, बट अगर पहले प्रॉपर्टी को अगर आप लोग समझ लें पहले तो बहुत अच्छा होगा। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो पहले आप लोग उसे देखिएगा। ठीक है, तो आज देखिएगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। आज के जितने भी मैं क्वेश्चंस कराऊंगा वो हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आने के चांसेस हैं। ठीक है, तो मतलब हंड्रेड परसेंट आएंगे आएंगे ही। तो आज का क्वेश्चन नंबर वन स्टार्ट कर रहा हूँ। इसकी लिमिट दे रखी है pi by six to pi by three. ठीक है, एक integration है और लिमिट दे रखी है pi by six to pi by three. ठीक है, और फंक्शन क्या दे रखा है, d x upon d x upon under root, फिर क्या one one plus under root tan x, इस टाइप से दे रखा है। ठीक है, तो इसका क्या करना है, हमें integration करना है। अब देखिएगा इसमें मैं कौन सी प्रॉपर्टी यूज करूँगा, तो डालेंगे सोल्यूशन। ठीक है, तो लेट जो इंटीग्रेंड है सबसे पहले उसे मैंने क्या लेट किया, उसे आई सपोज कर लिया और लिमिट दे रखा है pi by six to pi by three. ठीक है, और यहाँ पे क्या है one upon one plus under root, ठीक है, टेन एक्स और डी एक्स है। सबसे पहले देखो हम करते क्या हैं, इसे हम साइन और कास में कन्वर्ट कर लेंगे। देखो आप लोगों को पता ही होगा टेन एक्स इक्वल्स टू क्या होता है, sine x upon cos x होता है, sine x upon cos x होता है। ठीक है, जब इसे अंडर रूट को हम ब्रेक करेंगे तो इस टाइप से अंडर रूट हो जाएगा, दोनों पे अंडर रूट अलग अलग लगा सकते हैं, है ना। अब देखिएगा यहाँ पे होगा under root sine x upon under root का कास एक्स, जो अंडर रूट कास एक्स आएगा उसकी वन से मल्टीप्लाई होगी, फिर ओवरऑल जो है ऊपर जाएगा। तो देखो क्या मिलेगा फाइनली, तो हमें लिमिट रहेगी pi by six to pi by three. ठीक है, और यहाँ पे जो अंडर रूट कास एक्स है वो ऊपर भी जाएगा न्यूमरेटर में, तो बनेगा अंडर रूट का कास एक्स। ठीक है, और अपान में यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे कास एक्स इधर भी जाएगा तो क्या बनेगा अंडर रूट कास एक्स। ठीक है, under root cos x plus root sine x. ठीक है, इस टाइप से कन्वर्ट हो जाएगा। कब कन्वर्ट होगा, जब हम टेन एक्स को sine x upon cos x में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, अब देखो क्या करेंगे। अब एक प्रॉपर्टी मैंने कल लिखाई थी जिसका नाम मैंने रखा था किंग प्रॉपर्टी। ठीक है, इसमें किंग प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। देखिएगा किंग प्रॉपर्टी क्या होती है, अगर किसी इंटीग्रेंड की लिमिट ए टू बी है, ठीक है, और f x d x type का है, तो उसमें लिमिट को कन्वर्ट कर सकते हैं, लिमिट ए टू बी रहेगी और लिमिट क्या होगी, a plus b minus x, means दोनों लिमिट को ऐड करके फंक्शन को सब्सट्रैक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। इस लिमिट का इस क्वेश्चन में यूज करेंगे तो देखो क्या मिलेगा, आई इक्वल्स टू, ठीक है, आई इक्वल्स टू क्या बन जाएगा, पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री। देखो हर जगह क्या करेंगे, पहले pi by six plus pi by three minus x करेंगे तो देखो क्या मिलेगा, यहाँ पे क्या होगा अंडर रूट, ठीक है, फिर क्या आएगा कॉस, जो एक्स है वहाँ पे क्या करेंगे pi by six plus pi by three, ठीक है, और क्या होगा माइनस एक्स होगा। और डिनोमिनेटर में देखिएगा क्या आएगा, यहाँ पे अंडर रूट कास एक्स है, ठीक है, तो अंडर रूट यहाँ पे क्या मिलेगा कास और pi by six plus pi by three और यहाँ पे क्या आएगा माइनस एक्स, ठीक है। इसी टाइप से साइन के साथ भी करेंगे तो क्या मिलेगा साइन, देखिएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा साइन और ब्रैकेट, जब भी अंडर रूट में है ना, अंडर रूट में तो क्या मिलेगा pi by six plus pi by three और माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। इस टाइप से हमें जो है मिल जाएगा और ब्रैकेट ऑफ और यहाँ पे जो है डी एक्स आएगा। अब देखिएगा पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री को ऐड करें, ठीक है, पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री को ऐड करें तो यहाँ पे मैं दिखा दे रहा हूँ पाई बाई सिक्स, ठीक है, और प्लस पाई बाई थ्री। देखिएगा इसका एलसीएम लें तो क्या मिलेगा सिक्स ही मिलेगा, ठीक है, तो एलसीएम हो गया सिक्स और यहाँ क्या होएगा pi plus two pi means three pi और three pi by two, three pi by six means क्या मिल गया पाई बाई टू, ठीक है। तो pi by six plus pi by three का मीन्स क्या है पाई बाई टू और cos pi by two minus x क्या होता है साइन एक्स होता है, यहाँ पे भी साइन एक्स हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा cos pi by two minus x जो कि हो जाएगा साइन, साइन का कास हो जाता है, कास का साइन हो जाता है। तो नेक्स्ट पेज पे मैं चल रहा हूँ तो हमारे पास आई इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, आई इक्वल्स टू मिल जाएगा integration pi by six to pi by three limit है और ऊपर न्यूमरेटर में कास था तो यहाँ पे क्या बन जाएगा साइन बन जाएगा, ठीक है, साइन एक्स वो भी अंडर रूट में साइन एक्स अपान कास का साइन हो जाएगा और साइन का कास हो जाएगा, ठीक है, sine x plus under root cos x, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ से दो इक्वेशन बन गए, इसे इक्वेशन नंबर टू बोलेंगे और पेज नंबर वन पे देखिएगा इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट बोलेंगे इसे, ठीक है। अगर हम दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दें तो देखो क्या मिलेगा, यहाँ पे क्या है इम्प्लाई लगा के आई इक्वल्स टू क्या है ऊपर कास है और फिर कास साइन और वहाँ पे बन गया साइन, तो देखो क्या मिलेगा On adding equation first and second, on adding equation first and second, first and second दोनों इक्वेशंस को ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा, एल एच एस में आई प्लस आई हो जाएगा, ठीक है। और इक्वेशन फर्स्ट में क्या था, पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री लिमिट है, और न्यूमरेटर में है अंडर रूट कास एक्स, ठीक है, और अपान में यहाँ पे क्या था कास एक्स, ठीक है, और यहाँ पे था अंडर रूट साइन एक्स, ठीक है। इसमें क्या ऐड कर देंगे, इसमें दूसरा इक्वेशन से जो इसका आर एच एस साइड है इसे ऐड कर देंगे तो क्या मिलेगा, पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा under root sine x, under root sine x upon under root sine x और प्लस रूट कास एक्स हो जाएगा, ठीक है, और डी एक्स। इन दोनों को देखिएगा, इनका जो डेनोमिनेटर है सेम है। जब डेनोमिनेटर सेम हो इस साइड में क्या हो जाएगा, टू आई हो जाएगा, और जब डेनोमिनेटर सेम होता है तब क्या होता है, सिर्फ न्यूमरेटर की टर्म को ऐड कर लिया जाता है, ठीक है। तो यहाँ यानी कि एलसीएम इसका हो जाएगा अंडर रूट साइन एक्स और plus under root cos x हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ऊपर वाला न्यूमरेटर में, ठीक है, तो under root cos x under root sine x, इसे क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट साइन एक्स, ठीक है, plus under root cos x हो जाएगा, क्लियर। और यहाँ पे आएगा डी एक्स। अब देखिएगा न्यूमरेटर को देखो और डेनोमिनेटर को, दोनों सेम है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ओनली हमारे पास क्या बचा, वन इंटू डी एक्स, ठीक है। तो क्या मिलेगा, पाई बाई सिक्स और पाई बाई थ्री, और यहाँ पे क्या बचा, वन इंटू डी एक्स, ठीक है। ये क्या आ गया, टू आई आ गया, टू आई बराबर दिस टर्म आया, तो यहाँ पर लिखेंगे टू आई इक्वल्स टू क्या आया है, pi by six to pi by three limit है, और यहाँ पे आया one into d x. One का क्या integration होता है, एक्स होता है, मीन्स एक्स मिलेगा और लिमिट है पाई बाई सिक्स और पाई बाई टू थ्री है, ठीक है। अब upper limit minus lower limit means pi by three minus क्या हो जाएगा, पाई बाई सिक्स हो जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करिएगा तो देखिएगा सिक्स एलसीएम हो गया, यहाँ पे आएगा टू पाई और माइनस पाई, ठीक है, तो two pi minus pi pi by six हो गया। जो क्या चल रहा था, जो चल रहा था हमारा टू आई इक्वल्स टू क्या आ गया, पाई बाई सिक्स आ गया। अब जो टू है इस टू की मल्टीप्लाई यहाँ डेनोमिनेटर में हो जाएगी, मीन्स आई इक्वल्स टू हमें क्या मिल जाएगा, पाई बाई ट्वेल्व मिल जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो था इसका आंसर जे आएगा, पाई बाई ट्वेल्व आएगा। अब इसके बाद आज का क्वेश्चन नंबर टू, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इनमें से पक्का एक ना एक तो आएगा, लॉन्ग में वो भी आएगा, सारे लॉन्ग क्वेश्चन होंगे।
अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन ले रहा हूँ मैं, zero to pi by two limit है, ठीक है, zero to pi by two और है log sine x d x, ठीक है, लाग फिर क्या है साइन एक्स और डी एक्स है। अब देखिएगा इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। इस क्वेश्चन में एक मैंने प्रॉपर्टी लिखाई थी जो कि किंग प्रॉपर्टी थी, इसी का सेकेंड फॉर्म बनाया था। जीरो टू ए अगर एफ एक्स डी एक्स लिखा है, ठीक है, इसे किस में कन्वर्ट कर सकते हैं, zero to a f a minus x d x में, ठीक है, मीन्स अपर लिमिट को फंक्शन से सब्सट्रैक्ट कर देते हैं, तो इस प्रॉपर्टी का यूज इस इक्वेशन में करेंगे, ठीक है। तो डालेंगे सोल्यूशन, देखिएगा लिखेंगे let I equals to, I से सपोज कर लिया zero to pi by two, ठीक है, zero to pi by two और लिमिट क्या दे रखी है, सॉरी फंक्शन दे रखा है log sine x d x, ठीक है। इसमें इस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे तो pi by two minus function यहाँ पे एक्स है तो यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, आई इक्वल्स टू, इसे इक्वेशन नंबर फर्स्ट बोल दिया, ठीक है। तो आई इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, zero to pi by two, zero to pi by two, यहाँ पे क्या हो जाएगा लाग, और यहाँ पे क्या बनेगा साइन पाई माइनस एक्स हो जाएगा और डी एक्स, ठीक है। अब देखिएगा sine pi minus x, sorry pi by two है ना, तो sine pi by two minus x होगा, ठीक है। और sine pi by two minus x क्या होता है, कास एक्स होता है। तो यहाँ से हमें आई इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, zero to pi by two, ठीक है, zero to pi by two क्या हो जाएगा लाग कॉस एक्स और डी एक्स मिल जाएगा, ठीक है। इसे इक्वेशन नंबर टू बोल देते हैं। अब क्या करेंगे, दोनों इक्वेशन को ऐड कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा equation first, equation first plus equation second, दोनों इक्वेशंस को ऐड करेंगे तो इस साइड में हो जाएगा टू आई, ठीक है, टू आई हो जाएगा, और इस साइड में क्या है zero to pi by two log sine x, log sine x d x, ठीक है। और फिर क्या होगा zero to pi by two और लाग कास एक्स हो जाएगा, ठीक है, log cos x d x. अब देखिएगा सेम लिमिट है तो इनको इस टाइप से भी लिख सकते हैं, two I equals to, limit क्या है zero to pi by two है, और इसे लिखा जा सकता है लाग साइन एक्स, ठीक है, और plus log cos x, log sine x plus log cos x, और साथ में क्या बन जाएगा डी एक्स हो जाएगा, ठीक है। क्या बना हमारे पास, log sine x plus log cos x और डी एक्स। यहाँ से समझिएगा, यहाँ से इम्पार्टेंट जो है पॉइंट आएगा कि अब आगे करें क्या, ठीक है। तो यहाँ से समझिएगा क्या बना, two I equals to zero to pi by two, next page पे मैं चल रहा हूँ, तो क्या बना है two I equals to Zero to pi by two limit है, ठीक है, zero to pi by two limit है। और क्या बना है, log cos x plus log sine x, log cos x plus log sine x और फिर है डी एक्स, ठीक है, जे हमारे पास बन के आया है। अब देखिएगा अब यहाँ से क्या करते हैं, अब इस फंक्शन में मैं लाग टू को ऐड कर रहा हूँ और लाग टू को सब्सट्रैक्ट कर रहा हूँ। देखो इससे फ़ायदा क्या मिलेगा, तो देखिएगा जीरो टू, ये स्टेप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से समझिएगा, zero to pi by two, ठीक है, zero to pi by two, और यहाँ पे क्या है लाग, ठीक है, लाग कॉस एक्स, और फिर क्या है लाग साइन एक्स, ठीक है, log cos x plus log sine x. इसमें मैंने क्या किया, लाग टू ऐड कर लिया और लाग टू सब्सट्रैक्ट कर दिया। भाई मैंने इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए ऐड भी किया सब्सट्रैक्ट भी किया, ठीक है, तो ऐसा कर सकते हैं। यहाँ पे देखिएगा एक प्रॉपर्टी का ये और यूज हम कर सकते थे। एक प्रॉपर्टी क्या है, लाग एम प्लस अगर लाग एन कहीं पे लिखा है, ठीक है, तो उसे क्या लिखा जा सकता है, लाग एम इंटू एन किया जा सकता है। इस प्रॉपर्टी को समझिएगा, अगर कहीं पे भी log m plus log n लिखा है तो उस एक लॉग की प्रॉपर्टी होती है, उसे लाग एम एन लिखा जा सकता है, ठीक है। एक सेकेंड, मैं इस स्टेप को थोड़ा बीच में एक स्टेप जो है और लिखूंगा, तो देखिएगा किस टाइप से। हम्म, अब देखिएगा एक सेकेंड, हाँ अब देखिएगा यहाँ पे था लाग, तो हमारे पास टू आई इक्वल्स टू क्या आ जाएगा, टू आई इक्वल्स टू आ जाएगा zero to pi by two, zero to pi by two. यहाँ पे क्या बन जाएगा, log sine x into cos x इसे लिख सकते हैं, इसे क्या लिख सकते हैं, log sine x into cos x, ठीक है, और डी एक्स ऐसा कर सकते हैं। अब देखिएगा इसी चीज़ का यहाँ पे यूज कर लेंगे, log sine x into cos x, तो देखो क्या मिलेगा, यहाँ पे है log sine x into cos x, ठीक है। इसमें क्या किया मैंने, लाग टू ऐड कर दिया और लाग टू सब्सट्रैक्ट कर दिया। अब देखो क्या बनेगा, यहाँ से लाग टू ऐड किया और लाग टू सब्सट्रैक्ट किया, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, देखिएगा zero to pi by two, zero to pi by two log sine two x, ठीक है, log sine two x d x, इसको अभी समझा रहा हूँ, देखिएगा कैसे जाएगा। और zero to pi by two, zero to pi by two और log two x, log two x d x. अब देखिएगा यहाँ पे था लाग टू, ठीक है, यहाँ पे है, फिर से इस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, लाग एम, देखोगा देखिएगा log m plus log n यहाँ पे भी बन रहा था, log m plus log n, और log m plus log n क्या हो जाएगा, लाग एम एन हो जाएगा। लाग एम एन होने का मतलब क्या है, जे वाला जो टू है, जे वाला टू है यहाँ पे आ जाएगा और हमें मिल जाएगा two sine x into cos x, और जे क्या होता है, जे होता है साइन टू एक्स होता है, ठीक है। तो इसे हम लिख लेंगे लाग साइन टू एक्स और लाग टू जो है, ठीक है, इसको अलग मैंने ब्रेक कर लिया, zero to pi by two log two x, ठीक है। अब इसका क्या करेंगे, अब इसका हम integration करेंगे, वो भी किस टाइप से समझिएगा। नेक्स्ट पेज पे मैं चल रहा हूँ, क्या है लाग, ठीक है, इसको मैं लिख लूँगा। तो हमारे पास आया है two I equals to, two I equals to क्या बना, zero to pi by two, ठीक है, और यहाँ पे क्या था लाग साइन टू एक्स, ठीक है, log sine two x d x minus zero to pi by two. भाई थोड़े लॉन्ग क्वेश्चन है क्योंकि सारे जो है लॉन्ग क्वेश्चन ही आएंगे, ठीक है, जो भी सिक्स मार्क्स का या एट मार्क्स का जैसा भी आता है वैसा आएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या बचा है, लाग टू एक्स है और साथ में क्या है डी एक्स है, ठीक है। अब देखिएगा अब इसे कैसे करते हैं, यहाँ पे क्या है लाग साइन टू एक्स है, अगर हम टू एक्स को टी सपोज कर लें, ठीक है, टू एक्स को टी तो लाग साइन टी बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से क्या करेंगे, let two x equals to t, two x को मैंने क्या सपोज कर लिया टी, ठीक है। तो यहाँ से टू एक्स का हो जाएगा one, d x equals to d t, ठीक है। मीन्स डी एक्स की जगह पे अगर टू को इस साइड में भेजें तो डी एक्स की जगह पे क्या लिख सकते हैं, डी टी बाई टू लिख सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा क्या मिलेगा, तो यहाँ से हमें मिलेगा, देखिएगा वन बाई टू को मैंने इस साइड में कर लिया, ठीक है, वन बाई टू को सेपरेट कर लिया, और यहाँ से देखिएगा लिमिट भी चेंज होगी, या लिमिट ना चेंज करते हैं तो एक्स में ही रखते हैं zero to five by two, ठीक है। यहाँ पे क्या बन जाएगा, लाग साइन टी हो जाएगा, log sine t d t हो जाएगा। यहाँ पे देखिएगा लाग टू था, एक्स नहीं सॉरी लाग टू था, लाग टू तो कांस्टेंट टर्म है तो minus log two as it is रहा, और एक्स का जब करेंगे तो सॉरी वन का करेंगे एक्स हो जाएगा, तो एक्स और इसकी लिमिट क्या है zero to pi by two apply कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। अब देखिएगा zero to pi by two apply कर देंगे, यहाँ पे क्या बचेगा, यहाँ पे इक्वल्स टू टू आई चल रहा था, यहाँ से लाग साइन टी, अगर साइन टी को ऑब्जर्व किया जाए तो ये कैसा फंक्शन है, देखिएगा एक प्रॉपर्टी होती है अगर zero to two a limit है एफ एक्स डी एक्स, मैंने जे कल प्रॉपर्टी डिस्कस करी थी, तो अगर फंक्शन में फंक्शन में f two a minus x करें तो एफ एक्स ही बन जाए, ठीक है। तो लिमिट को जो है पहले लाया जा सकता है, जो टू कांस्टेंट टर्म है इसे पहले ला सकते हैं, ठीक है। तो अगर साइन इसमें देखिएगा पाई माइनस एक्स करें तो साइन एक्स ही रहता है, ठीक है, साइन एक्स ही रहता है। अब यहाँ पे देखिए पाई बाई टू है तो पाई पाई माइनस एक्स किया तो कोई भी इसमें चेंजिंग नहीं आई, तो देखिए इसे लिख सकते हैं टू अपान टू, जो टर्म है जे वाला टर्म है वो पहले आ जाएगा, तो टू अपान टू बन जाएगा, x equals to zero to pi बन जाएगा, ठीक है, लिमिट चेंज हो जाएगी। और यहाँ पे क्या है log sine t sine t d t minus, यहाँ पे देखिएगा लिमिट अप्लाई करिएगा तो क्या बनेगा माइनस पाई बाई टू, ठीक है, pi by two minus zero minus pi by two, तो pi by two log two हो जाएगा, ठीक है। और इस साइड में क्या है टू आई है। अब देखिएगा यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा। और प्रॉपर्टी नंबर फर्स्ट में मैंने क्या लिखाया था, अगर ए टू बी कहीं पे भी इस टाइप का फंक्शन लिखा है तो उसमें हम वेरिएबल को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, एफ टी डी टी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा यहाँ पे क्या है साइन टी में है तो इसे हम कास टी में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि हमारे पास आ जाएगा two I equals to x equals to zero to pi, ठीक है। और यहाँ पे कर सकते हैं log sine x, log sine x d x और माइनस पाई बाई टू और लाग टू। अब देखिएगा यहाँ से अगर इसको ऑब्जर्व करें, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट को देखिएगा, इसको ऑब्जर्व करें तो जे आई ही है, ठीक है, तो जे आई बन गया। जब जे पूरा टर्म आई बन गया तो इसे मैंने इस एल एच एस में शिफ्ट कर दिया तो टू आई माइनस आई हो जाएगा, मीन्स इसको इम्प्लाई कर सकते हैं आई मिल जाएगा, तो आई इक्वल्स टू क्या मिल गया minus pi by two log two, ठीक है। तो इसका आंसर जे आएगा, आई इक्वल्स टू क्या बन जाएगा pi by two minus pi by two log two, तो इसका आंसर जे आएगा, ठीक है। आई होप सारा क्वेश्चन समझ आया होगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, इसका प्रूफ आता है। आगे चल के आप लोगों को सिर्फ याद करना है, अगर लाग साइन एक्स का zero to pi by two limit है, लाग साइन एक्स का integration पूछा जाए तो minus pi by two log two ही होता है, ठीक है। इसके बाद आज का क्वेश्चन नंबर थर्ड मैं लिख रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर थर्ड, ठीक है, जो भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन है, इसमें क्या लिखा है zero to pi by two limit है और लिखा है under root, under root sine x और डेनोमिनेटर में क्या है under root sine x plus under root cos x, ठीक है, plus under root cos x. तो देखो इसको कैसे करते हैं, इसे सबसे पहले सपोज करिएगा जी आई, ठीक है, इसे आई सपोज कर लिया।
और इक्वेशन नंबर फर्स्ट बोल दिया। इसमें किंग प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। अगर जीरो टू ए लिमिट है एफ एक्स डी एक्स तो इसे लिखा जा सकता है जीरो टू ए फंक्शन से लिमिट को सब्सट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है, a minus x means pi by two minus x. और sine pi by two minus x क्या होता है, sine pi by two minus theta क्या होता है, साइन थी सॉरी कास थीटा होता है, ठीक है। और cos pi by two minus theta क्या होता है, जो चीज़ें आप लोगों को लर्न होनी चाहिए, थोड़ी सी ट्रिग्नोमेट्री है, ये क्या होता है, साइन थीटा होता है, ठीक है। जब इस प्रॉपर्टी का यूज करेंगे इस इक्वेशन में तो क्या मिलेगा, आई इक्वल्स टू देखो zero to pi by two, ठीक है। इसमें जब हम लिमिट सब्सट्रैक्ट करेंगे तो क्या बनेगा, sine pi by two minus x means क्या बन जाएगा, अंडर रूट कास एक्स। भाई थोड़ा सा मैं डायरेक्ट एक स्टेप कर रहा हूँ, आप लोग आई थिंक समझ गए होंगे मैंने क्या किया है, इस प्रॉपर्टी का यूज किया है, ठीक है। अब देखो इसे क्या कर सकते हैं, जो साइन है वो कास में कन्वर्ट हो जाएगा, तो अंडर रूट कास एक्स और plus under root sine x ये बन जाएगा, और साथ में क्या है डी एक्स। अब दोनों इक्वेशन को क्या करेंगे, ऐड कर लेंगे। देखिएगा कैसे करते हैं, तो लिखेंगे equation first plus equation second, इस टाइप से भी आप लोग लिख दिया करिएगा। तो आई प्लस आई इस साइड में हो जाएगा और इस साइड में समझिएगा zero to pi by two, ठीक है। जब इन दोनों को ऐड करेंगे, इन दोनों का डेनोमिनेटर ऑब्जर्व करिएगा, डेनोमिनेटर तो सेम ही है, तो डेनोमिनेटर जब सेम होता है तो उसका एलसीएम वही हो जाता है, means under root sine x और plus under root cos x हो जाएगा, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे इसका न्यूमरेटर क्या है, अंडर रूट साइन एक्स और अंडर रूट कास एक्स, ये ऐड हो जाएगा, क्या मिलेगा, अंडर रूट साइन एक्स। क्योंकि फर्स्ट एग्जांपल में मैंने क्वेश्चन में ऐसा ही कुछ किया था, उसमें सिर्फ लिमिट चेंज थी, बाकी मेरा क्वेश्चन इसी में कन्वर्ट हो गया था। अब देखिएगा न्यूमरेटर और डेनोमिनेटर को ऑब्जर्व करिएगा, सेम है तो कैंसिल आउट हो जाएगा, ओनली क्या बचेगा वन। तो zero to pi by two, zero to pi by two one into d x हो जाएगा। अब वन का क्या होता है, एक्स होता है, ठीक है, और लिमिट अप्लाई कर दिए गया कर दीजिएगा zero to pi by two, यानी कि हमें मिल जाएगा pi by two minus zero. तो हमें क्या मिल गया, i plus i two i equals to pi by two ही मिल गया। टू आई इक्वल्स टू क्या मिल गया, पाई बाई टू। तो यहाँ से इम्प्लाई करेंगे आई, जो टू है इसकी मल्टीप्लाई यहाँ हो जाएगी, तो आई इक्वल्स टू क्या मिल जाएगा, पाई बाई फोर मिल जाएगा। काफ़ी आस, आसान क्वेश्चन था, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी और इस टाइप का क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट जो है एग्जामिनर पूछता है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ क्वेश्चन नंबर फोर। देखिएगा इस क्वेश्चन में है क्या, question number four. Question number four है जीरो टू पाई लिमिट है, ठीक है, क्या लिमिट है, जीरो टू पाई, और दे रखा है एक्स डी एक्स।
एक्स डी एक्स और अपान में क्या है, वन प्लस साइन एक्स है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देखो कैसे करते हैं, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, वन प्लस साइन एक्स। इसे मैंने क्या किया, आई सपोज कर लिया और इक्वेशन नंबर फर्स्ट है बना लिया, ठीक है। इसमें भी हम क्या करेंगे, किंग प्रॉपर्टी यूज करेंगे। देखो तो लिखेंगे लिमिट जीरो टू पाई ही रहनी है, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई माइनस ई एक्स हो जाएगा, ठीक है, पाई माइनस ई एक्स, और यहाँ पे क्या होगा, वन प्लस साइन, और साइन पाई माइनस एक्स की बात करें तो साइन एंगल चेंज नहीं होता है, ठीक है, तो साइन पाई माइनस एक्स क्या होएगा, साइन एक्स ही रहेगा, ठीक है। तो हमें क्या मिल जाएगा, जीरो टू पाई और ऊपर क्या होगा, पाई माइनस एक्स, ठीक है, और क्या है डी एक्स अपान यहाँ पे क्या रहेगा, वन प्लस साइन एक्स, ठीक है। इसे अलग अलग ब्रेक कर सकते हैं, पाई को अलग रखते हैं और एक्स को अलग, तो क्या मिलेगा जीरो टू पाई, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हैं pi into d x अपान में वन प्लस साइन एक्स, ठीक है, और माइनस इस बार क्या रखते हैं एक्स डी एक्स और अपान क्या हो जाएगा वन प्लस साइन एक्स, ठीक है, और इसकी भी लिमिट जीरो टू पाई है। ये किसके बराबर चल रहा आई। अच्छा इस चीज़ को ऑब्जर्व करिएगा, जे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से, फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट से जे आई ही तो है, ठीक है, तो क्या लिखेंगे from equation first, from equation first, ठीक है, तो क्या मिल जाएगा आई इक्वल्स टू, यहाँ से देखिएगा पाई कांस्टेंट टर्म है, इसे बाहर भी कर सकते हैं, तो क्या मिल जाएगा, इसे जब बाहर करेंगे तो मिल जाएगा पाई, ठीक है, और जीरो टू पाई, ठीक है, यहाँ पे क्या हो जाएगा d x upon one plus sine x, one plus sine x, और इसकी वैल्यू क्या बन गई, आई बन गई। आई को इस साइड में भेजिएगा तो टू आई हो जाएगा, तो यानी कि मिलेगा हमें टू आई इक्वल्स टू यहाँ पे क्या है पाई और जीरो टू पाई यहाँ पे क्या बना d x upon one plus sine x, ठीक है, वन प्लस साइन एक्स। अब देखिएगा यहाँ टू को यहाँ भी भेज सकते हैं, तो हमें क्या मिल जाएगा I equals to pi by two, I equals to pi by two और zero to pi one upon one plus sine x और क्या है डी एक्स है। अब देखिएगा यहाँ से इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं। ये क्वेश्चन मैं पिछले काफ़ी वीडियो में करा चुका हूँ। इसको अगर डायरेक्टली देखा जाए जीरो टू पाई लिमिट है और one upon one plus sine x, इसकी जो वैल्यू आती है इसकी वैल्यू टू आती है, ठीक है। आप लोग कर सकते हैं सिंपल वे में, देखिएगा इसको बहुत ही सिंपल कर सकते हैं। देखिएगा लाग, ये लाग में भी बन सकता है, वन अपान एक्स टाइप का है तो log one plus sine x लिख सकते हैं।
ठीक है, वैसे भी कर सकते हैं जैसे चाहो, कई तरीके हैं। या साइन एक्स का एक फार्मूला होता है two sine x into cos x by two में जो होता है ना formula, two sine x by two into cos x by two, ठीक है। और इसे क्या बना लेंगे, इसे बना लेंगे cos x by two plus sine x by two का होल स्क्वायर, फिर इसे ए प्लस बी का होल स्क्वायर टाइप में बनाइएगा, क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जब सिंप्लीफाई करेंगे इसकी वैल्यू आ जाएगी टू ही आएगी, ठीक है। तो यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो हमें आई क्या मिल जाएगा, आई की वैल्यू जो मिल जाएगी आई इक्वल्स टू टू हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन मैं इतना क्वेश्चन आप लोगों पे लीव कर रहा हूँ, होमवर्क के तौर पे आप लोग कर लीजिएगा, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें भी एक प्रॉपर्टी यूज होगी। इस बार क्या है, क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। इस बार लिमिट क्या है, minus pi by two pi limit है। क्या लिमिट है, minus pi by two pi है, और लिखा है साइन, इसकी पावर है सेवन एक्स डी एक्स, ठीक है। कल के वीडियो में मैंने जब ऑड और इवन फंक्शन की बात करी थी तो मैंने बताया था साइन एक्स कैसा फंक्शन है, ऑड फंक्शन है, ठीक है। और ऑड फंक्शन की कोई भी अगर ऑड टर्म है और उसकी पावर, यहाँ पे पावर को ऑब्जर्व करें सेवन, सेवन भी ऑड ही है, ठीक है। तो ऑड की पावर अगर ऑड रहे, ठीक है, तो हमेशा ऑड ही रहता है, ठीक है। तो ये फंक्शन कैसा है, ऑड फंक्शन है। और प्रॉपर्टी क्या थी, अगर minus a to a limit है और कोई फंक्शन है, अगर वो फंक्शन ऑड फंक्शन है, जो फंक्शन अगर ऑड फंक्शन है तो उसकी डायरेक्ट वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो इस आंसर का, इसका आंसर डायरेक्ट लिख देंगे जीरो आएगा, बिकॉज साइन जो सेवन एक्स है कैसा है, इज एन ऑड फंक्शन, कैसा है, ऑड फंक्शन है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू डायरेक्टली लिख देंगे बाय प्रॉपर्टी दिस, जो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसका आंसर क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। एक क्वेश्चन और मैं करा दे रहा हूँ जो कि काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपके बुक में भी है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो कि ऑब्जेक्टिव आया हुआ है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, इस बार क्या है, लिमिट दे रखा है इन्होंने minus pi by two pi by two, ठीक है। ये कब अप्लाई होगा, जब minus a to a limit होगा तभी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। Minus minus pi by two plus pi by two है, ठीक है। और फंक्शन क्या दे रखा है, एक्स क्यूब, एक्स क्यूब है प्लस एक्स कास एक्स है, ठीक है, एक्स कास एक्स है प्लस दे रखा है tan five x, tan five x और प्लस वन और डी एक्स है, इस टाइप से। अब देखिएगा एक्स क्यूब की, देखो यहाँ पे minus a to a limit है, माइनस ए टू ए अगर लिमिट है और फंक्शन कैसा हो, ऑड फंक्शन हो, तो उसकी वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। कब, जब ऑड फंक्शन हो तब, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर जे फंक्शन ऑड बनेगा, देखो ना जे फंक्शन कैसा है, ऑड है, ठीक है। जे फंक्शन कास एक्स की बात करें कैसा होता है, इवन फंक्शन होता है, और कल का वीडियो देखिएगा, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जे कैसा है, ऑड, और ऑड और इवन की मल्टीप्लाई हमेशा ऑड फंक्शन होता है भाई, माइनस प्लस हमेशा माइनस मीन्स ऑड ही रहेगा, ठीक है। तो जे भी कैसा बन गया, ऑड फंक्शन बन गया। टेन एक्स की बात करें, टेन एक्स कैसा होता है, ऑड फंक्शन होता है, और इसकी पावर भी फाइव है, मीन्स ऑड है, तो जे भी कैसा बन गया, ऑड फंक्शन बन गया। तो अगर इतने को सॉल्व करें, इतने फंक्शन को हम सॉल्व करें तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी। अब बात बची वन की, सिर्फ वन को सॉल्व कर लेते हैं, इसकी वैल्यू तो डायरेक्टली जीरो आ गई। भाई जे क्या है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, तो इसे ऐसे ही करेंगे, minus pi by two pi by two, क्या बचा, वन इंटू डी एक्स बचा। वन का क्या integration होता है, एक्स होता है, और लिमिट क्या है, minus pi by two pi by two है, ठीक है। अब अप्लाई करेंगे तो पाई बाई टू, फिर क्या होता है, upper limit minus lower limit, और माइनस यहाँ है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, क्या बन जाएगा, pi by two. Pi by two plus pi by two means half pi, और हाफ पाई क्या हो गया, ओनली पाई आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन बहुत ही अच्छा था, आई थिंक समझ आ गया होगा। तो अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा और अपने सभी फ्रेंड्स को शेयर करिएगा।